आज की वीडियो में हम सब लोग देखने वाले हैं मकर राशी मतलब क्या प्रिकॉन का प्यूचर सफ ऐसी कौन सी चाह से पाज बाते करेंट सेल्फ को बताना चाहता है 2023 आने से पहले इस वीडियो में वीडियो शुरू करने से पहले में बता दू आप मेरे चानल पे न्यूव हो तो इस चानल के उपर में लॉप अट्राक्शन, लॉप अशंचन, स्पिरिछॉलिटी एं टारोट का ट्रेडिंग रिगार्डिंग वीडियो लाती रहती हूँ तो अगर आप इन डेख तो वीडियो ब्लस आप एक है तो मैं इस टेक को शपल करती हूँ आप सब लोग आपके वीडियों के साथ मेरे मेरी हलुप की जेगा ओमय गॉट अझाट ओमय गॉट ओमय गॉट वीडियों किया गार्ड आया है फॉस्ट चाट जाट नाज लेगं आइड तुम आप है, just a minute, I'll pull one more card, हर एक deck से में पाच card निकालूगी, okay, so these are the five cards which I have listed for you guys, यह पाच card मुझे आप सब लोगों के लिए आए है, मैं card के नाम आपको बता देती हूँ, यह आया है fill of, bill of fortune, तीसरा आया है three of pentacles, उसके बाद third card आया है seven of pentacles, उसके बाद आया है four of cups and यह जो card है, वो है page of wants, ठीक है, तो आप एक साधे simple किसम के इंसान हो, बट आपका जो नसीब है ना, 2023 में पूरी तरीके से बदलने वाला है, you will find a money, आपको पैसे अच्छी तरीके से दिखाई देंगे, मिलेगे भी, बट आप पैसों को उपभोग लेना शुरू कर दीजेगा, नहीं तो क्या है न, वो पैसे पड़े रहेंगे bank account में, आप बस उसको देखते रह जाओगे, कोई और उसका फाइदा उठा के लेके जाएगा, ऐसा होता है न, कई बार हम savings करते हैं, करते हैं, और फिर किसी और चीज़ पे वो पैसे खर्चा हो जाते हैं, खुद के उपर नहीं होते हैं, बहुत सारे लोगों का कर्मा जो आपने किया है, उसका फ़ल आपको मिलेगा ही मिलेगा, so according to me, obviously हर कोई अच्छा ही करम करने के लिए इस दुनिया में आया है, तो आपको अच्छे कर्मों के नतिज़ा इस बार दिखाई देगा, विलोग पॉस्चिन आया है, so it is bring a good luck, prosperity, abundance आपके जीवन में, but same time आपको इस बार का ध्यान रखना होगा कि आपको darkness से दूर रहने के आवशकता है, darkness and positivity, negativity and positivity के बीच में एक balancing act करने के आवशकता है, ठीक है, आप एक ऐसे इंसान हैं जो अकेले stand out होना पसंद करते है, भीड में stand out होना पसंद नहीं करते, ठीक है, तो फिर वो एक आपके strength है उस skill को आप मजबूद बनाई है, ठीक है, कि चार लोग आपकी तरफ देखे, बट ये balancing act करते समय, चार लोगों में stand out होते समय, अगर आप थोड़ा सा कभी मतलब fail हो जाते हो, तो please निराश मत होईए, आपको बाकी लोग मिलेंगे जो आपको support करेंगे, guide करेंगे, bless आपके लिए, अगर आपको ऐसे लोगों की कमी आपके जीवन में अभी महसूस हो रही है, तो एंजल से connect करने की कोशिश कीजिए, उनसे बात करने की कोशिश कीजिए, बाकी लोगों help मांगे जो आपको help करते हैं, वो like cheerleader का का काम करेंगे आपके लिए, support करेंगे, help के लिए, ठीक है, तब तक मैं अभी दूसरा card, दूसरा जो deck है, हमारा angels का मैं उसे शबल कर रही हूँ, देखते हैं, angels आपके future self के साथ connect करके हमारे लिए क्या guidance लेके आते है, I wish कि ये guidance सही जो आ रहा है आपके लिए, आप उसे follow करो, so first card I got is a opportunity and second card is I got more information, ठीक है, next card जो आ आ रहा है हमारे लिए guidance, वो देखते हैं क्या है, that is the big and happy changes, क्योंकि below fortune आया है तो obviously happiness enter करेगी ही, जो आपको बड़ी खुशिया लेके आएगी आपके जीवन में, नहीं नहीं opportunities के दर्वाजे खोल देगी आपके लिए, आपको अधिक अधिक information उतलब्त करवाएगी आपके ज करने से ही बोला था, एंजल से आप करने करिए, ask your angels for guidance and support and we got a card, ask your angels, help मांगे उससे, support मांगे उससे, जितना आप एंजल से connect करोगे उतना, अच्छा होगा, meditation brings answers, जैसा कि मैंने आपको पहले कहा, you will find a people, आपके around people रहेगे, जो आपको help करेंगे, but अगर आपको help नहीं मिल र मुश्किल आ रही है, start doing meditation, meditations के अवस्था में जब आप जाते हो, meditate की state में आप जब जाते हो, that time आपका subconscious mind active हो जाता है, conscious mind से ज्यादा, ठीक है, obviously thoughts आते हैं, उनको pass कर दीजिए and फिर से आपके meditation के point पे, focus point पे आ जाईए, thought आया, उसको pass कर दीजिए, फिर से meditation के focus point पे आ ज हैगा and you are able to align with your that future self, your आपका subconscious mind, जो आपको message देना चाहता है, so that is the thing, मैंने आपको बोला था ना, आपको balance करते आना चाहिए, सारी चीजों में, जब आप balance करना सीख जाओगे, तब आपको पता चलेगा, कि will fortune कैसे, fortune of will कैसे घूमता है, कैसे opportunities आती है, कैसे आप information के साथ, big happy changes आपके life में ले के आ सकते हो, ठीक है, I am going to pull another five cards from a next deck, first card जो आया है, council of light, जो मैंने आपको पहले ही बताया है, कि आपके जीवन में लोग रहेंगे, जो आपको help करेंगे, guide करेंगे, बस आपको meditation के साथ, angels के साथ, उस perfect energy के साथ align होना है, dance with your life, and transformation, change life, obviously will of fortune है, so dance with your life, do something to change your energy, positive energy आपकी life में आएगी ही आएगी, और चीजे मतलब will of fortune आया है, opportunities आ रही है, तो ऐसे cellular level पे जाके change होगी ना, कि आपकी पूरी जिंदगी ट्रांसफर्म हो जाएगी, मतलब ऐसा कहा जाता है ना, पूरी तरीके से जिंदगी ट्रांसफर्म हो जाती है, मैं exaggerate नहीं कर रही हूँ, बढ़ा चड़ा के नहीं बता रही हूँ, जो सच है वही बता रही हूँ, जो cards बता रहे है, I am just telling you that, next आया है the age of light, जैसे आप reborn हो रहे हो, आप मतलब इस चीज का lifetime के लिए वेट कर रहे थे कि कैसे मेरे जिंदगी की काया पालट होगी, और म सारी चीजे बदल दूगा, ठीक है, and हमारा last card है, that is star mother, how can you mother yourself, तो मतलब खुद, ये सारी जो opportunities आ रही है, we love fortune आया है, तो बहुत सारा, मतलब जो चक्का भूम रहा है, वो बहुत सारी blessings लेके आएगा, happiness लेके आएगा, opportunities लेके आएगा, upside downs भी लेके आएगा, but that time, खुद क बहुलना नहीं है, खुद की care कीजे, खुद को nurture कीजे, like खुद को motherly, जो कहते हैं, like treat दीजे खुद को, ताकि आप मतलब खुद को जितना काम करोगे, उतना meditation असर करेगा, उतना आप मतलब light के साथ, universe की light के साथ aligned हो पाओगे, उतना आप angels के साथ align हो पाओगे, ठीक है, जितना ज्यादा से ज्यादा आप उपर बढ़ोगे, आगे बढ़ोगे, उतने happy changes आपके जीवन में दिखाई देगे, you will find lots of money in your life, real fortune जब घुमता है, सारी चीजे लेके आता है, obviously थोड़ा सा kios भी आता है, बट हमें उसके लिए हमेशा ready रहना पड़ता है, क्योंकि हमारे जीवन में इतनी opportunities आएगे, हमें support करने वाले लोग रहेंगे, angels रहेंगे, तो हमें डरने की और घपराने की कोई बात नहीं है, ठीक है, so ये थी future self यही सारी बाते आपको बताना चाहता था, I hope आपको समझ में आया होगा कि यसी कौन सी बात है, कि वो हमें बताना चाहते है ठीक है, मैं आप सब लोगों को मिलती हूँ अगली वीडियो में, अगर आपको ये वीडियो पसंद आईए तो इस वीडियो को लाइक कीजे, वीडियो के निचे कॉमेंट करके मुझे बताईए ये वीडियो कैसी लगी, आपके और भी कुछ सवाल है तो आप मुझे कॉमे झाल